Hello friends, this is Vikas with lecture 19 with some popular patterns programs. So let's start with the first one. तो हमें यहाँ पे ये पैटर्न प्रिंट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 5 रो हैं, 1 2 3 4 5, और फर्स्ट रो में सिंगल, सेकंड में 2, थर्ड में 3, फोर्थ में 4, फिफ्थ में 5, इस तरह से स्टार प्रिंट है। तो जितनी भी यहाँ पे लाइनें हों, यानी जितनी भी रो हों, फर्स्ट वाले लूप को उतनी बार आपको चलाना है। तो क्योंकि 5 है इसलिए 1 से 5 तक चलाएंगे और 6 हमने रखा है क्योंकि आपको पता है रेंज लास्ट वाला नहीं चलाता है। इसके अंदर आपको सेकेंड लूप स्टार्ट करना है जे इन रेंज, और इसकी जो रेंज है वो क्या देनी है, 1 से लेकर के ये जो जे है यही स्टार प्रिंट करेगा। तो मेन जो लूप है स्टार प्रिंटिंग का वो यही है जे वाला। तो ये जब स्टार प्रिंट करेगा तो पहली बार में एक स्टार, दूसरी बार में 2, तीसरी बार में 3, ऐसे करके प्रिंट करना है। और ये वैल्यू हमें कहाँ से मिलेगी, आई से, क्योंकि आई की वैल्यू फर्स्ट टाइम में फर्स्ट होगी, फिर सेकेंड टाइम में सेकेंड होगी, थर्ड टाइम में थर्ड होगी। तो लूप को इसी तक चला देते हैं, आई तक। अब क्योंकि लास्ट वैल्यू नहीं चलेगी तो +1 कर दीजिए कॉलन, और यहाँ पे क्या करना आपको, प्रिंट में सिर्फ स्टार को प्रिंट कराना आपको। तो जे जो इनर लूप है ये 1 से लेके आई तक स्टार को प्रिंट करेगा। कितनी बार ऐसा करेगा, जितनी बार ये लूप चलेगा। तो हर बार आई की वैल्यू भी चेंज हो रही है और ये 5 बार चलेगा, तो हर बार ये स्टार प्रिंट करता रहेगा। अब अगर इस प्रोग्राम को सिंपल रन कराएं तो देखिए क्या आउटपुट आएगा। फाइल को सेव कर लेते हैं star.py के नाम से। अब देखिए यहाँ पे ये अलग अलग लाइन में स्टार आ रहा है। ऐसा क्यों आ रहा है? आपको पता है कि जो प्रिंट फंक्शन है वो हमेशा लास्ट में लाइन चेंज कर देता है पाइथन में। तो उसको हटाने के लिए हमें एंड लिखना होता है और ये लगाना होता है। तो इससे क्या होता है कि स्टार प्रिंट करने के बाद लाइन चेंज नहीं करेगा, जो बाय डिफॉल्ट लाइन चेंज कर देता है वो नहीं करेगा। अब इसके बाद इसको रन करा के देखिए, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सीधे लाइन में आ गया। अब ऐसा क्यों आ रहा है? क्योंकि स्टार हम प्रिंट तो करा रहे हैं, लेकिन जहाँ पे लाइन चेंज करनी चाहिए वहां तो चेंज करो। तो कहाँ लाइन चेंज करनी है? ये जे वाला जब लूप पूरा चल जाए तो लाइन चेंज कर दो। जब एक स्टार प्रिंट करेगा आई की वैल्यू 1 होगी, उसके बाद लाइन चेंज, फिर 2 बार ये लूप चलेगा, 2 स्टार प्रिंट करेगा, फिर लाइन चेंज, फिर ये 1 से 3 तक चलेगा, 3 स्टार प्रिंट होंगे, फिर लाइन चेंज। यानी ये वाला लूप जितनी बार चल रहा है उसके चलने के तुरंत बाद लाइन चेंज हो रही है। तो इसके नीचे एक स्टेप पीछे, क्योंकि इस वाले लूप के साथ चलना है इसको, है ये इसी लूप के अंदर लेकिन इस लूप के बाहर है। तो यहां पे आप करो प्रिंट और लगा दो स्लैश एन। इसके बाद इसको रन करके देखो, तो ये आपको फाइनली आपका आउटपुट दे देगा जो आपको चाहिए था। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको इसका रिवर्स ऑर्डर प्रिंट करना है। मतलब कि स्टार्टिंग में 5 स्टार होंगे, फिर 4 होंगे, फिर 3, फिर 2, फिर 1, ऐसा आपको करना है। तो बहुत ही सिंपल है, बस इसको यहाँ 5 से स्टार्ट करिए और 1 तक ले जाइए। तो 1 तो क्योंकि चलेगा नहीं और आपको 1 तक जाना ही है, तो 0 कर दीजिए इसको। इसके बाद अब क्योंकि बाय डिफॉल्ट एक बढ़ाता है और हमें क्या करना है, एक एक करके घटाना है, तो कॉमा करके -1 कर दीजिए, एक एक घटाता आएगा ये। अब जो है रेंज फंक्शन में आई की वैल्यू 5 मिलेगी इसको, तो यहाँ 1 से लेके 5 तक चलाएगा ये, तो 5 स्टार प्रिंट करेगा। फिर एक घटेगा, 1 से लेके 4 तक चलाएगा तो 4 स्टार प्रिंट करेगा, क्योंकि आई की वैल्यू पे ही ये लूप डिपेंड कर रहा था। तो आई की वैल्यू 5 होगी, फिर 4 होगी, फिर 3 होगी। तो लूप में जो स्टार है वो बढ़ते से घटते क्रम में, इसलिए आई की वैल्यू बढ़ते से घटते क्रम में। यहाँ जो स्टार घटते से बढ़ते क्रम में थे तो इसलिए आई की वैल्यू भी घटते से बढ़ते क्रम में थी। इसको रन करा के देखिए, ये देखिए। अब आपको ऐसा पैटर्न चाहिए। अब इस पैटर्न में देखिए क्या है, स्टार्टिंग में स्पेसेस हैं। कितने स्पेसेस हैं, यहाँ पे 4 होंगे, फिर यहाँ पे 3, फिर यहाँ पे 2, फिर यहाँ पे 1 और यहाँ पे 0। तो स्पेस प्रिंट करना है, फिर स्टार प्रिंट करना है। तो आपने देखा कि ये पैटर्न प्रिंट करने के लिए 2 लूप तो हमें चाहिए ही चाहिए, और इस स्टार से पहले स्पेस भी प्रिंट करना है, तो उसके लिए हमें एक और लूप चाहिए। कहाँ, इसी के अंदर, क्योंकि 5 ही रो है अभी भी, तो मेन जो लूप है वो 1 से 5 तक ही चलेगा। हम इसको 1 से 5 तक चला देते हैं। अब यहाँ पे क्या करते हैं, एक और लूप लगाते हैं कि इन रेंज। अब इसमें क्या करना है, आपको स्पेस प्रिंट करना है। स्पेस कितना, 1 से लेकर के 5 माइनस आई, आई की जो भी वैल्यू है वो आप इस पे घटाते जाइए। अब यहाँ पे क्योंकि लास्ट वाली वैल्यू नहीं चलती तो 6 ले लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए 1 से स्टार्ट हो रहा है, आई की वैल्यू अगर 1 है तो 5 माइनस 1 यानी 4, 4 यहाँ पे स्पेसेस प्रिंट होंगे। फिर आई की वैल्यू बढ़ेगी और 2 होगी तो 5 माइनस 2 3 यहाँ पे स्टार प्रिंट होंगे। फिर यहाँ पे आई की वैल्यू बढ़ेगी 3 तो 5 माइनस 3 तो 2 स्पेसेस यहाँ पे प्रिंट होंगे। ऐसे करके स्पेसेस घटते हुए क्रम में प्रिंट हो रहे हैं। तो यहाँ पे क्या करिए, प्रिंट में एक स्पेस दे दीजिए बस। इसको रन करा के देखिए। अभी यहाँ पे एक प्रॉब्लम है छोटी सी, ये देखिए आपका आउटपुट सही नहीं आ रहा है, बीच में एक्स्ट्रा स्पेसेस लाइंस के दिख रहे हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो स्पेस है इसका भी लास्ट में स्लैश एन आएगा तो उसको भी तो आपको हटाना है, तो इसको भी आप हटा दीजिए, रन कराइए। अब देखिए स्पेस स्टार प्रिंट हो रहा है। स्टार का पैटर्न वही है, 1 फिर 2 फिर 3 फिर 4 ऐसे करके। अब अगर इस पैटर्न को रिवर्स में करना हो, ऑपोजिट, ऐसा पैटर्न आपको करना है। 5 4 3 2 1। स्टार जो है वो बढ़े से घटते क्रम में है और जो स्पेस होगा वो घटे से बढ़े क्रम में है। पहले स्पेस 0 है, फिर 1 है, फिर 2 है, फिर 3 है, फिर 4 है। तो कुछ करना नहीं है आपको इसमें, बस चेंजेस करने हैं। इसको आप 5 से और 0 तक ले जाइए और कॉमा -1 कर दीजिए। तो अब i की वैल्यू होगी 5, तो 5 माइनस 5 0, तो पहले 0 स्पेस प्रिंट हो जाएगा। और यहाँ पे जब आएगा तो 1 और 5 तक जा रहा है तो 5 स्टार प्रिंट कर देगा। फिर i की वैल्यू घट के 4 होगी तो 5 माइनस 4 तो 1, तो सिंगल स्पेस प्रिंट कर देगा। फिर 1 से लेके 4 तक ये जा रहा है ये वाला लूप, तो स्टार प्रिंट कर देगा 4। ऐसे करके लूप चलेगा। इसको आप रन करा के देखें। इसके बाद हमारे पास एक नया पैटर्न है। अब इस पैटर्न में देखिए वही पुराना वाला प्रॉब्लम है, स्पेस प्रिंट करना है फिर स्टार। तो स्पेस प्रिंट करने के लिए आप इसको 1 से चलाइए 6 तक, तो स्पेस तो वैसे ही प्रिंट होंगे, 1 से 5 तक जाएगा ये, और 1 से 5 माइनस आई, तो क्योंकि आई की वैल्यू पहले 1 होगी तो 5 माइनस 1 यानी 4, 4 स्टार प्रिंट करेगा, फिर 3, फिर 2, फिर 1। बात आती है कि स्टार इस बार बढ़े हुए हैं। पहले क्या था कि 1 2 3 4 5 ऐसे था, अब ऐसा नहीं, अब स्टार कितने हैं 1 3 5 7 9 ऐसे हैं। तो बस स्टार यहाँ पे बढ़ाने हैं, बाकी पैटर्न वही पुराना वाला है। यहाँ से अगर आप देखिए, ये यहाँ से ये वाला पार्ट हटा दें तो ये वही पुराना वाला पैटर्न जो अभी हमने बनाया था, बस यहाँ पे स्टार के नंबर्स ज़्यादा हैं, स्टार की संख्या आपको बढ़ानी है। तो 1 3 5 7 कैसे आएगा, देखिए 2 से मल्टीप्लाई करिए आई को और -1 कर दीजिए। अब आई की वैल्यू 1 है तो 2 1 ज़ा 2 माइनस 1 1 स्टार। आई की वैल्यू 2 होगी तो 2 2 ज़ा 4 माइनस 1 3 स्टार। फिर आई की वैल्यू 3 होगी तो 2 3 ज़ा 6 माइनस 1 5 स्टार। फिर 4 होगी तो 8 माइनस 1 7 स्टार। फिर 5 होगी तो 10 माइनस 1 9 स्टार। इसको रन करिए और ये देखिए यहाँ पे आपका पैटर्न प्रिंट हो रहा है। इसके बाद अगर इसी पैटर्न को आपको रिवर्स करना है, आपको पैटर्न कुछ इस तरह से प्रिंट करना है, तो कोई चेंजेस नहीं, वही पुराना चेंजेस। यहाँ पे करिए 5 और इसको ले जाना है 0 तक और हर बार 1 माइनस करना है बस। इस बार i की वैल्यू 5 है तो 5 माइनस 5 0, तो 1 से 0 तो 0 स्पेस प्रिंट होगा। उसके बाद वही 5 यहाँ स्टार यहाँ पे मिलेगा जो लूप स्टार प्रिंट कर रहा है उसमें, तो 5 2 ज़ा 10, 10 माइनस 1 9, तो पहले 9 स्टार प्रिंट होंगे। फिर उसके बाद i की वैल्यू घटेगी 1, 4 हो जाएगा। 4 के बाद यहाँ पे 5 माइनस 4 1, तो 1 स्पेस। फिर 4 2 ज़ा 8, 8 माइनस 1 7, तो 7 स्टार। ऐसे करके ये लॉजिक चलेगा। इसको रन करके देखिए आप।
तो ये देखिए यहाँ पे आपका पैटर्न प्रिंट हो रहा है। तो इस तरह से इन पैटर्न्स की प्रैक्टिस करिएगा, और भी बहुत सारे पैटर्न्स हैं, आप उनको निकालिएगा, गूगल से सर्च करिएगा और उनकी प्रैक्टिस करिएगा। आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे लूप और लॉजिक्स उतने ही क्लियर होंगे। And if you have any doubt then you can contact. Thanks for watching.